Hello guys, this is Saddam Leonardo Cap and welcome to my show. It's not show, ये चैनल है भाई। और क्लासरूम, जो छोटी सी क्लासरूम है हमारी, एक सिंपल सा बोर्ड के साथ आपका स्वागत है। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ये पुराने वालों के लिए भी था। और प्लस मैंने इससे पहले सारी प्लेलिस्ट बना रखी है, जितनी जितनी वीडियो की, आप जाएं उस प्लेलिस्ट में क्लिक करें, वहाँ सारी वीडियोस आपको मिल जाएगी। और धीरे धीरे मैं और डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, सिलेबस को कवर कर रहा हूँ। तो इंटरेस्टिंग बात इसमें यह है कि आज जो हमारा टॉपिक है, टॉपिक फिर क्या, इस वीडियो का टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है। टॉपिक ऐसा है कि सोचते कैसे हैं भाई। यार पिछले बार हमने कुछ प्रॉब्लम्स को किया था, मैंने बोला कि भाई ऐसा ऐसा है, ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये स्टेप्स हैं। जनरली जो भी टीचर्स पढ़ाते हैं वो क्या करते हैं, बात करते हैं स्टेप्स की, ये स्टेप्स कर लें, हो गया। तो आपके लिए एक बहुत बेहतरीन स्टेप ये बता रहा हूं मैं कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ और मेरे लेक्चर्स की जो लेंथ होती है वो मिनिमम 1 आवर की तो होती ही है। नीचे जाने के बाद देखोगे वहां मैंने लिख रखा है कंटेंट, और कंटेंट में नीचे जाके देखना वहां पे इस तरह टाइमिंग दी रखी है, मे बी 5, यहाँ उसका नाम दे रखा है। तो जो भी टॉपिक मैं एक लंबे से वीडियोस में कवर करने वाला हूँ वो सारे के सारे चैप्टर वाइज ऐड किए हुए हैं। तो यूट्यूब ने एक अच्छा फैसिलिटी दिया है। आपको करना क्या है, उस टाइम पे टैप करना है एंड then वो आप पहुंच जाओगे। तो ये बहुत अच्छा स्टेप है, बड़ी लंबी चौड़ी वीडियो देखने के लिए बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। तो इसे तुम यूज़ करना और तुम्हें मज़ा आएगा, क्योंकि यार video YouTube में वीडियोस देखना पूरा चिपक के, ये kind of a impossible thing, okay. तो बेटर ये है कि तुम इस वे से मैं चलो। तो उसी तरह से जिस तरह से YouTube में वीडियो देखने की कुछ स्टेप्स होती है, उस तरह से प्रॉब्लम करने की भी कुछ स्टेप्स होती है। तो आज हम बात करेंगे उस स्टेप्स की कि वो चीज़ हम सोचते कैसे हैं। एक प्रॉब्लम मैं कर रहा था, पता है क्या, कि मैं सोच रहा था कि चलो भाई ठीक है, हमने वर्क पावर एनर्जी कर लिया, सर्कुलर मोशन कर लिया, प्रॉब्लम तो हमने किया नहीं discuss, but problem is interesting. अगर फिजिक्स पढ़ रहे हो प्रॉब्लम ना किए बेकार है। तो मैं सोच रहा था कि एक प्रॉब्लम मैंने देखा एससी वर्मा में, मैंने देखा कि यार मैं सोच रहा था क्या सोचूं, क्या करूं क्या करूं, तो एससी वर्मा में गया, वहां से मैं देखा कि एक मास है जो हैंग की हुई है, उसने प्रॉब्लम दे रखा है और फिर ये क्या कर रही है, सर्कुलर मोशन में मूव कर रही है। मैंने कहा बहुत बढ़िया, बताओ इसमें कितनी वेलोसिटी देनी पड़ेगी, इनिशियल वेलोसिटी देनी पड़ेगी इस पेंडुलम को कि सर्कुलर मोशन में मूव कर जाए। तो तुम अगर देखोगे ये क्वेश्चन मिल जाएगा। तो जब मैं सोच रहा था, क्योंकि मेरे को आइडिया है कि इन सब प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करते हैं, आपको करना कुछ नहीं है, एनर्जी कंजर्वेशन लगा दो, यहाँ एनर्जी क्या होगा और किसी एक पॉइंट पे एनर्जी क्या होगा, बस वो फिगर आउट कर दो। पर मैं सोच रहा था कि क्यों ना इसे कुछ और डिफरेंट तरीके से किया जाए। मैंने क्या एनर्जी जो कंजर्वेशन है या work energy theorem है वो क्या है, वो तो आया बिल्कुल F is equal to ma से। और जब हमने सर्कुलर मोशन किया, सर्कुलर मोशन हमने किया तो वहां तो हमने कंप्लीट पूरे के पूरे डिस्क्रिप्शन दी सर्कुलर मोशन में यूजिंग this के अगर कोई चीज सर्कल में मूव करेगा तो उसकी हमें इक्वेशन ऑफ मोशन पता है, है ना। अब प्रोजेक्टाइल वाला अगर मैं देख लूं, मेरे सोचने के स्टेप्स को देखूं, तो अगर मैं प्रोजेक्टाइल मोशन को देख लूं तो हमने वहां सिर्फ क्या किया था, इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज किया था कि सपोज ये एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, तो प्रोजेक्टाइल में मैंने क्या किया था, एक बॉल को लिया, उसमें कोई वेलोसिटी दी और वो तो ग्रेविटी में है, फ्री फॉल कंडीशन में है, तो बताओ इसमें रेंज क्या है, टाइम ऑफ पीरियड क्या है। तो उसमें जो हमने किया था इक्वेशन ऑफ मोशन लगाया था x is equal to u t plus half a t square and so on. तो मैंने ये सोचा कि यार ये मैं सर्कुलर मोशन कर रहा हूं तो क्या जरूरत है फालतू के एनर्जी कंजर्वेशन को लगाने की, क्यों ना मैं इस प्रॉब्लम को करूं using equation of motion which we have evaluated in circular motion. तो मैंने थोड़ा अपने आप को चैलेंज दिया है ना कि चलो भाई ठीक है ऐसे करते हैं, तब देखते हैं क्या निकलता है, कैसे आएगा। फिर मैंने सोचा कि अरे छोड़ना, पता ही नहीं चल रहा कैसे निकलेगा। <laughs> मेरे सोचने के तरीके के देखो सीधे ना है, मैं सीधे बोलता अरे छोड़ना, क्या क्या ज़रूरत है उस करने की, बता देंगे और क्या कि कैसी एनर्जी कंजर्वेशन लगाए। मैंने कहा ना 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 करते हैं। तो इसे सोचने में मेरे को 15 मिनट लग गए, 15 से 20 मिनट लगे होंगे I think, कि कैसे क्या करें नहीं करें। फिर मेरा अपना एक ग्रुप है फेसबुक का और उसके बाद टेलीग्राम में ग्रुप में है, तो फिर मैंने उसमें सारे सॉल्यूशंस करके वहाँ दिए कि देखो यार कितना मज़ेदार चीज़ है। तो कहने का मतलब ये है कि स्टार्ट सोचना कैसे करें। तो इस प्रॉब्लम को जो मैंने किया, पहले मेरी जो स्टार्टिंग थी कि आइडिया क्या था, आइडिया ये था कि मैंने शुरू किया, मैंने क्या हिंट लिया प्रोजेक्टाइल मोशन का, उसमें मैंने हिंट लिया कि उसके सॉल्व करने का जो तरीका मैंने यूज किया था इक्वेशन ऑफ मोशन। बट बंदा यहां भी क्या कर रहा है, सर्कुलर मोशन में मूव कर रहा है, तो क्यों मैंने तो सर्कुलर मोशन सारा पढ़ा दिया, तो बेटर ये है कि मैं इक्वेशन ऑफ मोशन जो सर्कुलर मोशन में मैंने ये किया इवैल्यूएट उससे निकाल दें। अब ये भी तो फ्री फॉल में है, है ना, ये भी तो फ्री फॉल में, बस एक थोड़ा धागा लग गया है जिसमें होगी टेंशन टी, तो लगा दें। अब आते हैं सर्कुलर मोशन पे। तो मैंने ये कहा कि चलो इसे कहें, इसे जो हमें सॉल्व करना है वो सर्कुलर मोशन से सॉल्व करना है। The concept I am going to use is circular motion. अब कैसे करें, चैलेंज तो है भाई, कैसे करें कैसे करें। तो मैंने ये सोचा कि जैसे कि मैंने यहाँ दे रखा है, मैंने ये देखा कि ऐसा क्या कंडीशन होगा। पहली बात ये कि ऐसा क्या होगा कि ये जो ऑब्जेक्ट है वो कंप्लीट सर्कुलर मोशन में मूव कर जाएगा। तो ऑब्वियसली इसमें हम क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे, ऐसे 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 पकड़ लिया और ऐसे दे दिया, देखेंगे ये घूम गया इस तरह से, मैंने चलो वो तो ठीक चल रहा है, पर इसे करें कैसे, करना कैसे है, करना कैसे। इसमें अगर मैं u दे रहा हूं तो ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी आ गई, प्रोजेक्टाइल मोशन की बात करें अब, इसे जाना ऐसे है, है ना। तब फिर क्या करें क्या करें क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा था मुझे। मैंने कहा कि यार ना एक काम करते हैं, बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। मेरे को पता है पेंडुलम में, मेरे को पता है कि इसमें देखो, इसमें कोई ना कोई एक्सेलरेशन तो होगा ऑब्वियसली, क्योंकि जब सर्कुलर मोशन में मूव करता है तो मेरे पास दो एक्सेलरेशन आती है, AR आती है और ए टेंजेंशियल आती है। अगर कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है in circular motion then we have two acceleration. Suppose ये ऑब्जेक्ट यहाँ आया तो ये होगी AR जो है सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन, और एक होती है AT जो होती है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। मैंने कहा कि ये जो मैं वेलोसिटी यहाँ पर दिया, सपोज u velocity दिया, तो ऑब्वियसली यार ये तो कुछ ना कुछ टेंजेंशियल तो प्रोड्यूस करेगा, क्योंकि मैंने इस तरफ दिया। अब मैंने तुम्हें ये भी बोल दिया था कि ये जो वेलोसिटी मैंने निकाला था लीनियर वेलोसिटी, मैंने क्या कहा था, लीनियर वेलोसिटी मतलब क्या है कि एक ऑब्जेक्ट जो इस स्ट्रेट लाइन पे मूव कर रहा है, इस स्ट्रेट लाइन को तुम क्या करें, कर्व बना दिए, तो ऑब्वियसली ये लीनियर वेलोसिटी जो होती है वो क्या होती है, जनरली टेंजेंशियल लीनियर वेलोसिटी होती है कि वेलोसिटी तेरी इधर है, इसे मैंने कहा vt, और v is equal to होता है r omega. ध्यान देना, ये बोरिंग नहीं है, बड़ा मजेदार है कि सोचते कैसे हैं। तो मैंने सोचा कि ये जो वेलोसिटी मैंने दिया इसके अलोंग क्या ये टेंजेंशियल एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेगा, और या फिर मैं कैसे निकालूंगा ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। इंटरेस्ट तो बड़ा है, समझ में आ रहा है ना थोड़ा सा कि मेरी थिंकिंग प्रोसेस को देख रहे हो कितना इडियोटिक थिंकिंग प्रोसेस है, बट ऐसे ही प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। जब तुम देखो यार यहाँ कुछ क्लू नहीं मिल रहा है, तब मैं सर्कुलर मोशन पे गया और एकदम बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे गया कि कैसे तुम्हें किस तरह की वेलोसिटी यहाँ प्रोड्यूस होती है और इस वेलोसिटी का नाम क्या है, तो और ये वेलोसिटी कितनी होती है, है ना, सारी चीज़ मैंने उस तरह से किया। अब AT मुझे निकालना है, फिर AR मुझे चाहिए कि AR फिर कितना होगा, क्योंकि AT भी है। तो मैंने कहा कि अगर ये वेलोसिटी है, अगर ये मैंने वेलोसिटी दिया तो ऑब्वियसली क्या होगा तुम्हारा कि ये वेलोसिटी यहाँ जाएगा तो यहाँ कुछ होगा, यहाँ कुछ होगा, यहाँ कुछ होगा, तो ये वेलोसिटी कहीं ना कहीं चेंज तो हो रहा है टाइम के साथ। अगर ये वेलोसिटी चेंज हो रहा है टाइम के साथ तो ऑब्वियसली यहाँ पे ए टेंजेंशियल तो प्रोड्यूस होगा, है ना। मुझे पता नहीं कि ए रेडियल कितना होगा, यानी कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या होगा। तो मैंने देखा कि वेलोसिटी लग रही है, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन पैदा होगा, AR पैदा होगा। बढ़िया। अब क्या करना था, मैंने कहा कि अभी भी मुझे कुछ क्लू नहीं मिल रहा था यार, करें कैसे। तो मैंने सोचा कि इसके तरह सिंप्लीफाई करते हैं। सिंप्लीफाई करने का मतलब क्या था कि मैंने कुछ पेंडुलम के प्रॉब्लम किए हुए थे, पता नहीं अगर तुम्हें कुछ एक्सपीरियंस है पेंडुलम के प्रॉब्लम को करने का। तो मैंने कहा कि देखो यार ये क्या करेगा, ऑसिलेट तो करेगा, मतलब कि एक पीरियोडिक मोशन है, यहाँ से आएगा घूमेगा और इतना वेलोसिटी में दूँ तो फिर यहाँ से वो घूम जाएगा, है ना, कुछ इस तरह का चीज़ें होंगी। मैंने कहा कि अगर मैं इसको ज़रा पेंडुलम के मोशन की तरफ देखता हूँ कि यहाँ हुक लगा हुआ है, यहाँ रस्सी से है, और मैं थोड़ा सा इसे पुश करता हूँ यहाँ, अगर ये इसकी लेंथ are है, इसकी लेंथ are है, मास यहाँ है, तो mg जो लग रही है आपकी वो होती हो रही mg इस तरफ लग रही है, है ना, mg यहाँ नीचे तरफ लग रही है, ये एंगल मेरे थीटा बन गई, वेरी गुड। अब मुझे पता है कि ये जो mg है तो ये क्या है, मेरी टेंशन है, ये सब टेंशन है। तो कहने का मतलब एक जो फोर्स है इसको टेंशन को बैलेंस करने के लिए एक इस तरफ होगा और इसी के परपेंडिकुलर यहाँ आ जाएगा, है ना। ये अगर थीटा है तो ऑब्वियसली अब ये मैं अगर देखूं ये थीटा है और ये दोनों पैरेलल होगी, ये दोनों पैरेलल है, ये कट कर रही है तो ये भी थीटा आएगा। अगर ये थीटा है जो इस लाइन से बना रहा है तो ये भी क्या होगा, थीटा होगा, ठीक है। चलो ये वाला क्या होगा फिर, mg cos theta, vector में तो हमने बहुत किया है। फिर ये क्या है, mg sin theta. अब मैं तुम्हें यहां थोड़ा सा बनाता हूं, ये जो तुम देख रहे हो यहां ऐसे, तो ये जो mg sin theta हो रहा है वो ऐसे लग रहा है, it's kind of a tangential लग रहा है mg sin theta, है ना। मीन्स मैंने देखा कि यार mg जो sin theta है, जो फोर्स अगर मैंने ऑब्जेक्ट इसको मैंने यहां लाके छोड़ा, अगर मैं छोड़ दूंगा जो एंगल थीटा बना रहा है तो ये फिर वापस इधर आएगा। ये क्यों आएगा वापस? Because of this mg sin theta जो टेंजेंशियली लग रहा है। मुझे इससे कोई चक्कर नहीं है, T is equal to mg cos theta, तो यहाँ जो फोर्स लग रही है मैं दिखाया था तुम्हें, T is equal to क्या लग रही है तुम्हारी, mg cos theta, but mg sin theta जो है वो क्या हो रहा है, वो प्रोड्यूस कर रहा है एक्सीलरेशन इस तरफ। और ये एक्सीलरेशन कैसा एक्सीलरेशन है, मैंने देखा अरे यार ये तो टेंजेंशियल एक्सीलरेशन है ना। हाँ, तो सर्कुलर, सो जो पीरियोडिक पेंडुलम की जो मोशन है उसमें जो ऑसिलेशन होती है उसका लिए जिम्मेदार कौन होता है, ये टेंजेंशियल एक्सीलरेशन ही जिम्मेदार होता है, जो अलोंग the curve लगता है, AT लगता है। तो मैंने कहा अरे यार एक चीज तो मुझे मिल गया, AT is equal to g of sine theta, बहुत बेहतरीन चीज। तो एक काम खत्म हो गया मेरा AT का कि AT is my nothing g sine theta. यहां से मुझे पता चल गया कि AT is equal to g sine theta, जो टेंजेंशियल एक्सीलरेशन है जो इसको इस कर्व पे यानी कि एक सर्कुलर आर्क पे वो क्या करेगा, मूव कराएगा।
चलो यहाँ तो काम बन गया मेरे इतना दूर तक। तो AT को मैं अब क्या लिख सकता हूँ, क्योंकि देखो तुम्हें R दिया हुआ है और मुझे निकालना ये है कि ये जो वेलोसिटी है, ये जो वेलोसिटी है वो क्या है, वो कितनी देनी पड़ेगी कि ये पूरा का पूरा मूव कर जाए। तो अब मैं सोच रहा था क्या यहां से कुछ वेलोसिटी निकलेगा क्या, तो AT g sine theta. तो जानते हो मैं क्या सोच रहा था कि यार ये AT g sign, ये जो AT है, जो एक्सेलरेशन इस तरफ लग रहा है, तो ऑब्वियसली ये इस एक्सेलरेशन की वजह से यहाँ कुछ चेंज आएगा। तो मैं यहाँ चेंज आएगा तो मैं देख रहा था ये क्या है, अल्फा है। जनरली हम जो बात कर रहे थे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन मतलब क्या होता है, अल्फा। और मैं सोच रहा था कि अल्फा is equal to होता है d omega by d t, है ना, <laughs> d omega by d t. Thing is that मेरी गधापंथी देखो, मैं अल्फा को मैं सोच रहा था कि एटी है, है ना, एटी है d omega by d t. फिर मैं सोच रहा था कि यार ये तो एक्सीलरेशन, अब देखना मतलब कि इडियोटिक थिंकिंग भी होती है क्योंकि लोगों में होती है कि भाई चीजों को सॉल्व करो। तो एंगुलर एक्सीलरेशन को मैं सोच रहा था एटी, ठीक है ना। तो मैं सोचता angular alpha is equal d omega by d t, but यहाँ तो चेंज हो रहा है थीटा के साथ, तो मैं लिख सकता हूँ इसको d omega by d theta into d theta by d t. तो d omega by d theta into ये क्या, d theta by d t is equal to omega, और मेरे को पता ओमेगा is equal to क्या होता है, v by r, d omega by d theta. और ये जो अल्फा है वो तो है जी साइन थीटा, है ना। तो फिर मैं सोच रहा था कि अब क्या करें, थीटा तो यहां आ गया, यहां से मुझे मिल जाएगा, क्योंकि अब देखो अब ये थीटा यहां पर है तो ऑब्वियसली यहां से पूरा घूम के फिर वापस यहीं पे आने वाला है, तो थीटा जो आएगा वो 0 to 2 पाई हो जाएगा। ध्यान से देखना, v by r d omega. अब मैं सोच रहा था कि इंटीग्रेशन यहां करना पड़ेगा। अब डी ओमेगा, ये थीटा जो घूमेगा उसके साथ ओमेगा भी है, तो ओमेगा को मैं क्या लिख सकता हूं, omega is equal to v by r, जैसे मैंने अभी लिखा। तो ओमेगा is equal to मैं क्या लिखूंगा, d omega is equal to d v by r, है ना। तो 1 बाई are square आ जाएगा, क्योंकि आर तो कांस्टेंट है, और v into d omega is equal d v. Limit कहां से कहां बिठाऊंगा, तो पहले अगर इसके पास वेलोसिटी u थी, क्योंकि मेरे को देना है ना u velocity, तो इसके पास थीटा कितना था, 0 होगा। फिर उसके बाद अगर ये पूरा का पूरा मूव करेगा तो ऑब्वियसली 2 पाई होगा, यानी कि सेम आएगा उसी डायरेक्शन पे। नहीं नहीं यार, अगर u है अगेन सेम पॉइंट पे आएगा यार, ये तो u का u आ जाएगा, ध्यान दे रहे हो? मतलब कि यहाँ पे कुछ नहीं, वेरिएबल चेंज किया मैंने बस, ठीक है ना। डी ओमेगा को मैंने v by are लिखा क्योंकि मेरे को v देना है, क्योंकि ओमेगा से कोई मतलब है नहीं, और यहाँ थीटा है तो थीटा को मैं कोई चीज़ चेंज कर सकता नहीं हूँ। बस मुझे पता है कि अगर ये सर्कुलर मोशन में मूव करेगा तो ये जहाँ जीरो था जहाँ 2 पाई आ जाएगा। अगर मैं ये सोच रहा था कि साइन थीटा और डी थीटा को अगर मैं ये करूँ, इंटीग्रल करूँ, तो क्या आएगा, क्या है कॉस थीटा, और कॉस अगर लिमिट में पुट करूँ 0 to पाई तो ये 1 - 1 0 हो जाएगा। कोई सेंस तो बन नहीं रहा है इसका, कोई सेंस तो बन नहीं रहा है, मजा नहीं आया। इसका मतलब मैं ये सोच रहा था कि ना ऐसे करते हैं कि ये पॉइंट है ना, एक पॉइंट में भी ए है, दूसरा पॉइंट मैं मान लेता हूँ यहाँ बी है। दूसरा पॉइंट मैं बी इसलिए मानूंगा क्योंकि मेरे को पता है कि यहां से यहां तक अगर जाएगा ये किसी तरह से तो ये बनाएगा मेरा पाई। और दूसरी बात ये कि दोनों सेम पॉइंट पे लैंड तो होने वाला है नहीं, तो मैं यहां कह सकता हूं इसका कोई v है, तो u to v आएगा यहां पर, और यहाँ 0 टू पाई आ जाएगा। 0 टू पाई मैंने इसलिए क्योंकि यहाँ पे इंटीग्रल जो आएगा वो आएगा कॉस थीटा, और कॉस थीटा आएगा 0 टू पाई, तो कॉस पाई की वैल्यू होती है -1 और माइनस ऑफ 1 -2, और अगेन साइन जो होती है वो माइनस में यहाँ आएगी, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ये तो जीरो नहीं होगा, ये मेरे को फाइनाइट मिल गया। उसके बाद यहाँ u से अगर मैं v को वेरी करूंगा, है ना, u से v very करूंगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा v square by 2 minus u square by 2 into 1 by r square आएगा यहाँ पर। अब फिर मैंने बोला कि यार ये v square आ गया, <laughs> ये v square आ गया, अब मैं v क्या निकालूंगा, अब मैं v क्या निकालूंगा। तब अचानक फिर मुझे याद आया, फिर मैं सोच रहा था, मैं सोचते सोचते कि यार एक तो चीज हो गया कि मेरे को फिर यहां से यही डायरेक्ट पॉइंट पे नहीं है ना, मैं एक पॉइंट चूज कर लिया v, क्योंकि आसानी हुआ कि 0 टू पाई मेरे को इंटीग्रल पता है और प्लस कुछ ना कुछ v है। तब मैंने सोचा एक चीज कि यार ये v निकालने का एक तरीका हो सकता है। अगर ये पूरी तरह सर्कल में मूव कर रहा है तो मुझे पता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट सर्कल में मूव कर रहा है तो उसके पास इनवर्ड एक एक्सीलरेशन होता है, that is AR। अब AR जो हम लिखते हैं वो क्या होती है, inward acceleration v square by r होती है। ये जो v square are है ना, अब ये जो इनवर्ड एक्सीलरेशन है वो क्या होगा, अगर ये जो इनवर्ड एक्सीलरेशन है, ठीक, अब ये जो v है वो क्या है, इस तरफ लग रही है तुम्हारी, क्योंकि ये मैंने u दिया ना, तो ऑब्वियसली जितने भी टेंजेंशियल वेलोसिटी है, ठीक है। अब ये जो इनवर्ड एक्सीलरेशन है वो कौन प्रोड्यूस कर रहा है, ये ग्रेविटी प्रोड्यूस कर रही है। तो मैंने कहा कि अगर v square by are अगर ये दोनों सॉल्व कर ले, ठीक है ना, अगर जो यहाँ पार्टिकल की वेलोसिटी है ज्यादा होगी या बराबर होगी जो इस साइड के एक्सेलरेशन से, तो ऑब्वियसली बॉडी यहाँ मूव कर जाएगा, और इस पॉइंट से अगर मूव कर दिया तो ये सर्कुलर मोशन में घूमेगा। तो मैंने कहा कि यार v तो मुझे मिल गया, v square is equal to r g, complete. अब मेरे को चैन की सांस आई कि भाई ठीक है, अब मुझे v square मिल गया। तो at मुझे मिला g sine theta, और ar को मैंने ये कहा कि जैसे ये पार्टिकल यहां जाएगा तो यहां जाने का मतलब तो ऐसा भी हो सकता है कि अगर इसकी वेलोसिटी कम हो गई, बिल्कुल कम हो गई या जीरो हो गई, टेंजेंशियल वेलोसिटी उतनी ज्यादा नहीं है, तो धीरे धीरे यहां तो गिर जाएगा ना, फिर धीरे धीरे यहां गिर जाएगा, है ना, प्रोजेक्टाइल की तरह, ऐसे प्रोजेक्टाइल में हुआ था। तो उसको मैंने बनाने के लिए मैंने क्या किया कि ये जो पूरा घूमेगा तो इसमें इनवर्ड एक्सेलरेशन लगता है, इसे मैं कहा सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। बट ये जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है वो एक्चुअली में कौन प्रोड्यूस कर रहा है, उसको कौन लेके आकर रख रहा है। तो मैंने वो देखा कि इस पॉइंट पर जनरली वो क्या होगा, जो वेलोसिटी यहाँ की होगी या जो एक्सेलरेशन होगा वो जनरली ये जी वाला है, ये फैक्टर जो है वो जी है, ये जी है भाई। तो मैंने कहा चलो भाई, मैंने इसको इक्वल कर दिया और v square is equal to r g। फिर कभी मैं सोचा कि यार यही तो आंसर हो गया, v square is equal to r g। मैंने कहा अरे भाई ये v square is equal to r g एक पॉइंट बी है, मुझे निकलना है पॉइंट ए पे। फिर मैंने कहा कि ऑब्वियसली ए टेंजेंशियल तो है यहाँ जी साइन थीटा, तो फिर से मैं वही करूं, लेकिन तब मुझे याद आ गया कि नहीं, मैंने कुछ और कर रखा है इस चीज पे, है ना, मैंने कुछ और कर रखा है। जनरली ये जो एटी है, ये एटी है कैसा, सपोज कि ये ऑब्जेक्ट था जो मूव कर रहा था स्ट्रेट लाइन पे, है ना, विद सम एक्सेलरेशन ए, लेकिन जैसे तुमने इस स्ट्रेट लाइन को अगर सर्कल बनाया था तो इसके साथ वेलोसिटी भी इधर थी, एक्सेलरेशन भी ये था। तो अब ये ऑब्जेक्ट अगर इस पे मूव करेगा, पूरे सर्कल पे मूव करेगा, तो क्या हुआ, वेलोसिटी भी इसी तरफ होगी और एक्सेलरेशन भी इसी तरफ होगा। तो मैंने देखा कि ये जो एक्सेलरेशन है वो एक्चुअली में क्या था, this change in linear velocity. तो ये जो एटी था वो d omega by d t नहीं था। मैंने कहा डी ओमेगा बाई अगर dt में किया तो मैंने वहां पता कैसे लगा ये भी बता देता हूं मैं। D omega by d t मैंने सॉरी स्किप कर दिया। D omega by d t को मैंने लिखा, अगर मैं ऐसे लिखता हूं तो d omega by d theta into d theta by d t, और d theta by d t is equal to क्या होगा, omega d omega by d theta. अब मैं अगर इससे ये करूं omega square, let's say 0 to omega मैं कर दिया, पहले एंगुलर वेलोसिटी 0 थी और बाद में ओमेगा हो गई, तो ये ओमेगा स्क्वायर बाय 2, तो omega square is equal to क्या होता है, v square by r square, हाँ v square by r square. मैंने कहा कि यार ये तो काइंड ऑफ फिर से यही वाला एक्सेलरेशन आ रहा है। तो मैंने कहा कि यार ये AT और मैं AR दोनों को सेम क्यों ले रहा हूं। तब मेरे को ध्यान आया, तब मुझे ध्यान आया कि ना AT को जो मैंने डिफाइन किया था AT, फिर मैं यहां गया था, है ना, मैंने यहां सोचा कि नहीं AT क्या होगा, AT is dv over dt, जो ये टेंजेंशियल वेलोसिटी है उस पर चेंज आएगा। तब मैंने यहां देखा AT is equal to dv by dt, मैंने क्या मैंने कहा हाँ अब भाई तू बढ़िया है। तो AT को मैं लिखूंगा g sine theta. अब dv जो है, क्योंकि यहाँ थीटा है तो थीटा चेंज हो रहा है, तो मैंने ये कहा कि dv by D theta यहाँ जाएगा, d theta by dt यहाँ आएगा। I think तुमने यहाँ ये कर लिया है ना, देखा कैसे मतलब कि चीज़ों को मैं गलत करता हूँ या फिर सही करता हूँ, कि ये जो प्रॉब्लम सॉल्विंग का प्रोसेस है ना, this is completely thinking, कि तुम सोचते कहाँ हो। अगर तुम्हारे पास कुछ प्रॉब्लम आ गया, तुम्हें कहीं कुछ पता नहीं है, तो मैंने तुम्हें ब्रेक करना पड़ेगा कि something is known to you, उसमें तुम ब्रेक कर दो। तो मैंने इसी प्रॉब्लम को दो तीन ब्रेक किया, एक प्रोजेक्टाइल मोशन में, दूसरा सिंपल पेंडुलम में, तीसरा ये लीनियर वेलोसिटी में। तब मैंने पीसेस को वो क्या समअप किया और एक पिक्चर देखा कि कैसे कैसे चीजें हो सकती है। अब तुम बोलोगे कि यार अगर एग्जाम में ये सोचने के लिए गए तो फिर कहानी का, ये एग्जाम के लिए नहीं है, ये तुम्हारी अभी प्रैक्टिस चल रही है कि कोई भी प्रॉब्लम को सोचो वो कैसे। It's completely, if you are good at some problem solving then your research, you are much more innovative. You know, देखो कोई भी चीज गलत नहीं होता। देखो AT को मैंने लिखा डी अल्फा, AT को मैंने लिखा अल्फा, फिर अल्फा को मैं लिख रहा हूँ d omega by dt, तो वहां कैसे रॉन्ग हुआ है ना कि some arguments are always going. तो तुम एक चीजों को सीखते हो कि सोचना किधर किधर से है, ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है जो मैं समझता हूँ। मुझे नहीं लग रहा, मुझे लग रहा है मैं भी शायद तुम्हें बोरिंग भी लग सके, मैं नहीं समझता, मुझे नहीं पता, but I like thinking कि सोचना कैसे है, कैसे अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कैसे सोचा कि भाई वो बिल्कुल ही न्यूटन को रॉन्ग कर दिया है। इवन सोचते लोग कैसे हैं, you know, it's kind of very magical question कि सोचते कैसे हैं। You know, चाहे आप रिसर्च करो या कुछ करो, it's always goes back to something like problem solving. हम सॉल्व कैसे करते हैं प्रॉब्लम। तो मेरा वे ऑफ थिंकिंग है इस तरह से कि अगर मेरे पास कोई अननोन प्रॉब्लम मिलता है तो मेरे पास कॉन्सेप्ट है, विथ कॉन्सेप्ट के एनालिसिस पे मैं चीज़ों को सॉल्व करता हूं। और जनरली मैं देखता हूं कि कोई कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है, क्या मैं उसको ब्रेक कर सकता हूं कुछ सिंपल नॉन प्रॉब्लम्स में। अगर वो ब्रेकेबल है then ठीक है, ब्रेक करके मैं उसको एनालाइज करता हूँ, वहां से मुझे चीज़ें मिलती है, फिर पीसेस को मैं ऐड करता हूँ और एक फिर पूरा पिक्चर बनाता हूँ। तो इस पीसेस को ऐड करने के लिए मैंने प्रोजेक्टाइल का सहारा लिया, फिर पेंडुलम का सहारा लिया और फिर लीनियर मोशन का सहारा लिया। एंड then मेरे पास मैंने कुछ गलतियां की और उसके बाद कुछ चीज़ें सामने आई। तो यहाँ जी साइन थीटा जो मैंने यहाँ देख रखा है, g of sine theta is equal to d theta by d t is equal to omega देगा तुम्हें d v by d theta. अब देखो ओमेगा को मैं कर सकता हूँ, omega is equal to v by r, ये डी वी, अब ये g sine theta into theta. अब भाई लिमिट आ जाता हूँ, लिमिट क्या है, पहले अगर मेरा u था क्योंकि मुझे u देना है, और यहां जाके इसके पास कोई वेलोसिटी क्या आ गई, v आ गई है ना, तो ये जीरो रहेगा, यहां पे तो जीरो का जीरो है और ये जाएगा पाई में। तो यहां अगर मैं लिखूंगा g cos theta 0 to pi, because sine theta का जो इंटीग्रल होता है वो माइनस कॉस थीटा होता है, is equal to, अब तुम यहां देखोगे कि ये आया 1 by r constant, again v d v का आएगा we square by 2, तो मैं यहाँ 2 भी निकाल देता हूँ, that is 1 by 2 r, तो v square minus u square आ गई चीजें। अब अगर तुम इस पे इंटीग्रल का बैठा दोगे तो यहाँ आएगा 2g, जैसे मैंने पहले बार बताया, इंटू 2r। हाँ, तो मैंने देखा 2g, because ये कॉस थीटा की अगर वैल्यू बैठाओगे यहाँ 2g मिला, इसे मैंने यहाँ लेके आया 2r is equal to v square minus u square. अब बात करते हैं we square, तो we square मैंने निकालना सीखा कैसे। We square को मैंने यहां बोला कि g is equal to होगा क्या, v square by r, तो v square is equal to क्या होगा मेरा r g। मैंने कहा कि चलो भाई ठीक है, 4gr is equal to v square is r g minus u square. तो अगर मैं u को यहां लेके आऊं तो r g minus 4gr, अरे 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 ये नेगेटिव कैसे आ गया? ओ भाई मारो मुझे मारो, मैंने यह नेगेटिव आ गया। अब क्या करना है, एक मिनट होल्ड डाउन भाई, होल्ड डाउन। ये करना कैसे है, ये करना कुछ नहीं है, ये v square minus r g square मैंने क्या करें यार, मैंने कहा चलो ठीक है। ये बोल रहा है कि ये जो एक्सीलरेशन जो आपने ये किया, ये जनरली क्या होता है, ये नेगेटिव होगा। क्या हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये v square minus of r g हो जाएगा, because g is kind of inward. ये जो एक्सीलरेशन लगा रहा है किस पे लगा रहा है, इनवर्ड डायरेक्शन में लगा रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा 4gr minus of r g minus of u square, ये जाके यहां क्या बन जाएगा, है एक मिनट भाई, एक मिनट, फिर क्या प्रॉब्लम है? U square is equal to 4GR, तो यू है ये आ नहीं रहा है। जनरली एक्चुअली में आपने गलती कहाँ किया है, मैंने यहाँ जो गलती किया ये तो AT is equal to G sine theta ना, ये जो एक्सेलरेशन लग रहा है वो हमेशा क्या होगा, जो आप वेलोसिटी दे रहे हो उसके विरुद्ध लग रहा है, tangential acceleration minus of g sine theta, AT is equal to minus of g sine theta, तो ये नेगेटिव आएगा, ये नेगेटिव आएगा, तो नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव आएगा, है ये पॉजिटिव आ गया। अब उसके बाद क्या आएगा, इस पे जब वैल्यू बिठाएंगे तो ये नेगेटिव आ जाएगा। तो जो मैंने ये कहा था, ये आर्ग्यूमेंट जो मैंने लिखा था कि v square by r into minus g, मैंने कहा कि ये तो फिर सूटेबल नहीं है, because obviously ये जो अंदर की तरफ है और ये जो वेलोसिटी एक्सेलरेशन जो प्रोड्यूस होती है रेडियल एक्सेलरेशन वो भी अंदर की तरफ होती है, तो भाई ये तो मुमकिन है नहीं, है ना, v square R G ये तो फिर मुमकिन नहीं है। तो मैंने ये कहा कि हाँ अब ठीक है, ये नेगेटिव यहाँ आ गया, ये नेगेटिव यहाँ आ गया, और जो मैंने यहाँ नेगेटिव दिया था वो कैंसिल हो जाएगा। अब ये -4g और minus r g is equal to minus of u, यानी कि देखा कि एक नेगेटिव को तुम एलिमिनेट पहले ही कर सकते हो कि अरे नेगेटिव आया उसको मैग्नीट्यूड मान लो, बट नहीं ठीक है। थिंग is that कहां से कोई चीजें गड़बड़ी शुरू हो रही है, तो गड़बड़ी शुरू होती है कि एटी जो है, because a pendulum, जब ये पेंडुलम यहां था तो इससे एक्सेलरेशन यहां लगेगा, जब ये यहां आएगा तब क्या होगा, तब इस तरफ जाएगा। तो एटी is always thing के वो उससे क्या करेगा, मोशन उसका लेके आएगा, पकड़ के लेके आएगा। तो जो मैंने शुरू किया था AT is equal to minus of g sine theta is always, तो वहां से minus of g sine theta यहां आ गया, omega db by d theta, यहां से आने के बाद मुझे मिल गया u is equal to square root of 5gr, और ये रहा मेरा आंसर। किससे? With the help of this circular motion. तो इतना सारा मिस्टेक करते करते मेरे क्या बन गए, 15 मिनट 20 मिनट्स तो लग गए, ठीक है। तब जाके ये पूरा का पूरा चीज सॉल्व हुआ, तब मुझे पूरा पिक्चर कंप्लीट हुआ, कहाँ कौन सा आर्ग्यूमेंट जाएगा, किस वे से हम स्टडी कर सकते हैं इस चीज को। तो that is the way we try to solve things. ये तो बहुत सिंपल प्रॉब्लम था, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को भी हम क्या करते हैं, छोटे छोटे प्रॉब्लम्स को देखते हैं और फिर ट्राई करते हैं कि इसकी सॉल्यूशन क्या होगी। अच्छा, अब मैं दिखाता हूं कि तुम्हें आईआईटी में प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करनी है जब तुम एग्जाम जाते हो, है ना। अब तुम एग्जाम में जब बैठोगे तब तुम प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करोगे। तो ये है कंसेप्ट बिल्डिंग की एक कॉन्सेप्ट पे तुम्हें आ गया। सेकंड क्वेश्चन अगर तुम्हें ये पूछ दिया कि भाई चलो ठीक है, ये एक मास एक बिल्कुल हॉरिजॉन्टल है, तो बताओ इसमें इसकी वेलोसिटी कितनी होगी कि ये पूरा का पूरा सर्कल में घूम जाए, है ना। तब यहां सॉल्व कैसे करेंगे, तो मेरे को पता है कि ये जो है ये वेलोसिटी अगर सर्कल में मूव करेगा तो यहां तो आएगा ना, और यहां लेंथ आ रही है इसकी, तो यहां तो मैंने ये कहा कि चलो, मैंने ये कहा कि अच्छा ये अगर यहां है तो ऑब्वियसली अगर मैं u यहां दूं तो पूरा का पूरा मूव कर जाएगा। तो ये अगर मैंने u यहां पर दिया कुछ तो पूरा मूव करेगा। मुझे पता है u मैंने यहां क्या दिया है, u is equal to square root of 5gr है। यहां पहुंचने के बाद इसके पास कुछ वेलोसिटी है और मैंने यहां एनर्जी कंजर्वेशन लगाया, तब यहां पे क्या है, ये जो है यहां पे मैंने माना पोटेंशियल एनर्जी बिल्कुल जीरो है, मिनिमम है, ठीक। यहां पर काइनेटिक एनर्जी है प्लस पोटेंशियल एनर्जी है, because ये ग्राउंड से जरा ऊपर है रेफरेंस पॉइंट से मेरे, और इसमें कुछ वेलोसिटी भी होगी। तो मैंने यहां लिखा E initial is equal to E final. E initial में मेरे पास क्या था, हाफ एम you square था, फिर बाद में इसके पास कुछ तो वेलोसिटी होगी m v square plus potential energy that is U। इस पे मैंने माना जीरो, इस पे कुछ होगा। तो अब देखो यहां हाफ एम यू पता चल गया मुझे पहले वाले से, that is 5gr is equal to half m v square, m पता नहीं है, सॉरी we पता नहीं है मेरे को कितना होगा। अब देखो u is equal to मेरा क्या होगा, यहां से यहां तक डिस्टेंस, यहां से यहां तक क्या है, ये जो सेंटर है यहां से यहां तक इसकी जो क्या है लेंथ कितनी r है, ये r ही चला गया यहां पे, तो mgr, ये कैंसिल हो गया। अब देखो gr gr, तो मैं लिखूंगा यहां पर half m v square is equal to, इसको मैं इस तरफ लेके आया 1/2 5gr minus of gr। तो अगर ये एलसीएम लोगे 2gr यानी कि 3gr by 2, तो half m v square is equal to 3gr, ये कैंसिल हो गया, हैंग ऑन ये मास तो कट गया है, तो 2 2 कैंसिल, तो v square is equal to क्या हो गया, v is equal to आ गया 3gr। Means कि अगर मेरे पास कोई पार्टिकल यहां है तो मुझे बस इसमें स्क्वायर रूट ऑफ 3gr की वेलोसिटी देनी पड़ेगी and then I can solve my problem. इसी का नाम है kinetic energy plus potential energy and energy of conservation, because we are in a free field जहां पे हमारा क्या है सिर्फ जी ही लग रहा है और एनर्जी कंजर्वेशन हम इजीली लगा सकते हैं। तो मेरे को पता था पिछले प्रॉब्लम से कि यहां पे कितनी वेलोसिटी देनी पड़ती है एक पॉइंट पर, बस यहां मेरे को फाइंड निकालनी है। तो जहां भी जब भी हम एनर्जी कंजर्वेशन प्रिंसिपल लगाते हैं तो हमें दो पॉइंट्स को देखना पड़ता है, एक पोटेंशियल, एक पॉइंट जहां पे इनिशियल दे रहे हो, एक पॉइंट जहां तुम फाइनल दे रहे हो, जहां निकालना है तुम्हें। तो यहां मेरे को निकालना है। पिछले बार मैंने आर्ग्यूमेंट दिया था कि मैं यहां क्यों निकाल रहा हूं, इस बार मैंने डायरेक्ट कर दिया सीधे कि E initial is equal to E final, that's all. Half m u square is equal to half m v square plus u and this all v is equal to square root 3g। तो इस तरह से हम आईआईटी में प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जब एग्जाम आएगा। तो देखा, एक प्रॉब्लम को पहले पूरी तरह से स्टडी कर लो, कि एक प्रॉब्लम को स्टडी करने का मतलब उसमें जितने कंसेप्ट्स हैं उसमें क्या क्या तुम सोच सकते हो उन सबको कहीं लिखना है तो उसको लिख भी सकते हो कि यहां मैंने इस वे से गलती किया। You know mistakes is valuable. अगर तुम अपने मिस्टेक्स को देखते हो, उसको एनालाइज करते हो, उसको स्टडी करते हो, it's completely valuable. पता चलेगा, इसी को कहते हैं कंसेप्ट बिल्डिंग। ऐसे ही की जाती है कॉन्सेप्ट की बिल्डिंग। तभी तुम्हारा थिंकिंग प्रोसेस बहुत फास्ट होगा, क्योंकि तुम्हें हर एक प्रॉब्लम को 3 मिनट्स में सॉल्व करना है। और 3 मिनट्स में सॉल्व करने के लिए जो तुम्हारी ट्रेनिंग है, सिर्फ ये नहीं कि ये सिर्फ पैटर्न देख के सॉल्व करना, नहीं, पहले तुम धीरे आराम से कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करना सीखो, उसके बाद कुछ प्रॉब्लम उन्हीं के बेस्ड पे होगा, अब उनके बाद तुम लगाना सीख जाओ कि हाँ ये चीज़ इस कंसेप्ट पे फिट करेंगे, ये इतना इतना है, काम हो गया, that's all. तो ये प्रॉब्लम को तुम्हें सॉल्व करने के लिए 0 पॉइंट क्या होगा, हाफ सेकेंड लगेंगे, 5 सेकेंड्स, that's all. Means 30 seconds तुम्हें लगेंगे इसे सॉल्व करने के लिए। 30 मिनट्स में तुम्हें पूरा का पूरा पता चल जाएगा कि हाँ भाई ये कितना बेहतरीन है, हो गया। तो आईआईटी में प्रॉब्लम ऐसे करते हैं, लेकिन जब ट्रेनिंग पीरियड चल रही है तो उस तरह से करते हैं। तो I hope तुम्हें पसंद आया होगा। तो मैं सारे के सारे प्रॉब्लम्स को इस तरह से तो नहीं कर सकता, बट if you comment के इस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करते हैं नहीं करते, मैं दिखा सकता हूँ। ओके, तो किसी के लिए भी बस की बात नहीं है कि तुम्हें सामने आके तुम्हें एक स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि पता है तुम खुद एनालाइज करना, जब तुम क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए, you know you apply 1000 ways और 1000 बार तुम गलत होते हो, और फिर तुम्हें एक वे मिलता है कि नहीं इसको मैंने सोचा नहीं था और यह हो गया। फिर क्या होता है कि जो एक सिंगल वे मिलता है the success, तुम फिर सारे के सारे फेलियर को भूल जाते हो। तो लोग कहते हैं ना कि भाई फेल तुम एक बार होते हो, नहीं, मैं फेल 50 बार होता हूँ। एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं 4 बार, 5 बार, 6 बार, 7 बार हमेशा फेल होता हूँ, तब जाके मेरे को थिंकिंग मिलती है कि नहीं ये that is the correct way of think. और ऐसा नहीं कि जो गलत वे ऑफ थिंकिंग था वो गलत था ना, that gives you idea कि how to think, what is the thing going on. And हमारा जो वेजा है ना वो क्या है, वो kind of something like new tool, apply करो, कहाँ लगेगा कहाँ नहीं लगेगा, it's kind of sometimes it's hit and trial thing. फिर जो कंसेप्ट तुमने सीखा उसको लगा सकते हो कि नहीं। जब then when your training is complete then you will feel yeah it's like a lightning process, आया कोई चुटकी बजाओ हो गया। बट जो मैंने बताया that is the fundamental. अब तुम रिसर्च करो, तुम एक ग्रेट इंजीनियर बनो, तुम एक ग्रेट डॉक्टर बनो, एवरीथिंग स्टार्ट्स फ्रॉम स्क्रैच। तो स्क्रैच की जो थिंकिंग प्रोसेस होती है वो ऐसी होती है। I hope तुम्हें मजा आया होगा। अब मजा आया होगा तो दिल खोल के भाई बताना कि मजा आया, और नहीं मजा आया okay fine, no problem. So this is Leonardo.